दोस्तों, आपका हमारे YouTube channel पर स्वागत है। सबसे पहले तो मैं आपको बोलूँगा चाहता हूँ हैप्पी फ्रेंडशिप डे। तो आज फ्रेंडशिप डे है तो आज हमारी फ्रेंडशिप बरकरार रखने के लिए मैं आपको बताऊंगा Tournament tips and tricks. तो उससे पहले माइक टेस्टिंग से जगह लक टेस्टिंग करते हैं फॉर्चून वर्ल्ड्स खोल के।
आ जाए रे आ जाए, एक कॉइन्स आ जा।
अरे रे चीमा, ये शायद लैंसर की स्किन है।
और खटारा।
तो हमारा लक कितना बहुत ही ज़्यादा बुरा है। तो हम देखते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि टूर्नामेंट में क्या है। सबसे पहले आपको यह बहुत से लोगों को पता नहीं रहता कि टूर्नामेंट का शेड्यूल क्या है। तो देखिए इधर गाइडलाइंस नाम से रहता है, तो इस गाइडलाइंस को दबाइए और इधर यह सब कुछ शेड्यूल आ जाता है पूरे टूर्नामेंट का कि आ, किस दिन क्या रहेगा। यानी कि इधर सॉरी ब्रो, तो इस इधर हम देखेंगे कि यहाँ पे पहले दिन हिट में टनल ऑफ फेट रहेगा, do फॉर्चून टावर, ये ऐसा पूरा सब कुछ रहेगा, यानी कि पूरा शेड्यूल पता चल जाता है। तो शायद ये आ, कुछ लोगों को ही पता रहता है, मैंने जितना नोटिस किया है। और अब बताऊंगा मैं आपको टूर्नामेंट की ट्रिक। तो आपको टूर्नामेंट में एंटर कब करना है? तो आपको टूर्नामेंट में साढ़े सात बजे रात के साढ़े सात बजे एंटर करना है। उधर सबसे उस टाइम पे सबसे इजी प्लेयर्स मिलते हैं, और या या टूर्नामेंट ख़त्म होने से दो सेकंड पहले। तो अगर आप टूर्नामेंट ख़त्म होने से दो सेकंड पहले ही लॉगिन कर देते हो तो आपको बहुत एक्टिव रहना पड़ेगा, पर आपकी टाइम बहुत सेव हो सकता है। तो आपको मैं हिस्ट्री दिखा देता हूँ। तो इसमें मैंने कुछ खास परफॉर्म नहीं किया क्योंकि दौरान मेरी एग्ज़ाम शुरू थी। तो एक्सपर्ट ये ये देखिए मैंने हीट टू में यानी कि इधर मैं स्टे इन ब्रैकेट ही रहा हूँ। और हाँ, जो जिन लोगों को यानी कि जो लोग टूर्नामेंट में फ़र्स्ट नहीं आते उनके लिए कि वो आ, कुछ दिन पहले के कुछ दिन स्किप कर दे, यानी कि दो या ज़्यादा से ज़्यादा तीन हिट स्किप कर दे। और फिर देखिए हिट टू में मैं फ़र्स्ट आया, हिट फोर में फ़र्स्ट आया और हिट सिक्स में। हिट टू में ये सबसे पहली टूर्नामेंट में है हिट वन में, तो इसमें फिफ्टी कॉइन्स मिलते, दूसरे इसमें फ़र्स्ट आया हो उसमें हंड्रेड और इसमें हिट सिक्स में टू हंड्रेड। तो मैंने टोटल थ्री फिफ्टी कॉइन्स कमाए। तो इसमें कै, कैसे अगर आप आपको देखिए मैंने मेरा स्कोर सिक्स हंड्रेड एंड थर्टीन ही है। ये आ, मैंने एक घंटे में भी पूरा एक घंटा नहीं आधा घंटा ही खेला है। और हिट फोर में मैंने बहुत पहले लॉगिन कर दिया था यानी कि पिछली रात या साढ़े सात आठ बजे के आसपास। तो हिट फोर में भी मुझे इतने कम मिल गए। और हीट सिक्स में मैंने ये हीट सिक्स मुझे बहुत ही ध्यान लगा के की क्योंकि ये हीट सिक्स में बहुत जल रहा था। बहुत सारे लोग ऑनलाइन थे पर मैंने इसको पूरे टू एंड हाफ़ आवर्स पहले लॉगिन किया था। और आप देख सकते हैं कि मैं ज़्यादा भी नहीं खेला हूँ, पूरे फोर्टी एट बैटल्स ही खेला हूँ पूरे इसमें, इसीलिए इतना भी हार्ड नहीं है। और आपको पहले बता दूँ, सबसे पहले जो पॉइंट आपको नोट करना है वो कि आप जब भी फ़र्स्ट टाइम टूर्नामेंट खेलेंगे तो आप आपको बहुत पहली मैच सबसे ख़राब खेल मैच खेलनी चाहिए। देखिए मैंने अभी भी एंटर बैटल नहीं किया है, ग्रैंड मास्टर की टूर्नामेंट है, फ़र्स्ट आ जाओ आप, दुआ कीजिए। <laughs> तो ऐसा करना है। और इसी के साथ हम और आपको एक और एक इंफॉर्मेशन बताना चाहता हूँ। रॉयल बॉस की बॉस ने ऐसा नहीं किया, उसने टूर्नामेंट स्टार्ट होते ही किया, तो उसका टूर्नामेंट स्कोर बहुत ज़्यादा हो गया था। मैं अभी आपको स्क्रीनशॉट दिखाता हूँ, एक मिनट। ये आप इधर देखिए रॉयल बॉस की फूटी किस्मत, वो सेकंड नंबर पे होके भी उनके इलेवन थाउजेंड सिक्सटीन पॉइंट्स है और उसके ऊपर वाले के ट्वेल्व थाउजेंड वन पॉइंट्स। अरे इतने पॉइंट्स मेरे पूरे टूर्नामेंट के हिट में भी नहीं रहते जितना उन्होंने इस टूर्नामेंट में ले लिया है, क्योंकि उन्होंने बहुत ही ज़्यादा पहले लॉगिन किया था। तो मेरा आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इतना जल्दी लॉगिन मत कीजिए, आप कुछ देर रुक कर ही लॉगिन कीजिए, यानी कि इससे आपका भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो इसी के साथ वीडियो एंड करते हैं। और ये एग्ज़ाम्पल याद रखिए, मैंने जान पूछ के उनसे ये विच स्क्रीनशॉट मंगाया है। तो और इससे आपके टूर्नामेंट टिकट्स अभी बहुत ज़्यादा वेस्ट होंगे। इलेवन थाउजेंड पॉइंट्स, एक वन थाउजेंड पॉइंट्स कमाने के लिए अगर आप बहुत ज़्यादा अच्छा खेले, अगर आपके एक मैच में ट्वेंटी किल्स से ऊपर होते हैं, ट्वेंटी किल्स के आसपास, तो आपके थ्री हंड्रेड से थ्री फिफ्टी पॉइंट्स के बीच में ही बढ़ेंगे। और इतना तो खेलना किसी के बस के बात नहीं है। और हम देख समझ लेते हैं कि average two two fifty points बढ़ते होंगे, तो वन थाउजेंड पॉइंट्स करने के लिए भी फोर टिकट्स लगेंगे। तो उन्होंने इलेवन थाउज़ेंड किए है। तो हम उनको कम से कम फोर्टी फोर टिकट्स तो लगे ही होंगे। तो ऐसा मेरा बोलना है कि और टिकट्स एक बार में एक दिन में आपको ट्वेल्व टिकट्स से ज़्यादा नहीं मिलते। तो आपको जायज़ है कि ए कॉइन्स ख़रीद के ही टिकट ए कॉइन्स यूज़ करके टिकट्स लेने पड़ेंगे। तो ऐसा नहीं क्या मत कीजिए। और अगर आप बहुत जब टूर्नामेंट ख़त्म होने से यानी कि रजिस्ट्रेशन रहता है, यानी कि टूर्नामेंट ख़त्म होने को वन आवर टू मिनट्स या टू सेकेंड्स जो भी है आपकी मर्ज़ी जैसे करते लॉगिन तो आपको, आपके लिए बहुत अच्छा है, पर आपको एक्टिव रहना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि आप बीच में छोड़ जाए और आपका, आप कंटिन्यूसली गेम नहीं खेल सकते। तो seven thirty to eight best time रहेगा आपके लिए। तो इसी के साथ thank you bye bye like subscribe and share करना मत भूलिएगा।